बचपन में क्या कभी आपके साथ हुआ है कि गर्मी में मम्मी पापा ने बाहर खेलने से रोका हो, मत जाना बाहर खेलने, बहुत गर्मी है, <laughs> कहो कि धूप में जाओगे खेलोगे चक्कर आ जाएगा, गिर जाओगे, लू लग जाएगी, बीमार पड़ जाओगे, लेकिन उसके बावजूद आप गए हो और फिर भुगतना भी पड़ा हो।
मुझे लग रहा है आप ही बोलते होंगे अपने बच्चों को।
मेरे साथ हो चुका है। <laughs>
<laughs> अमित, पारा 40 डिग्री टच कर रहा है। बच्चे क्या इस मौसम में तो अगर बड़े भी लापरवाही करते हैं, हम लोग भी लापरवाही करते हैं तो अंजाम भुगतना पड़ जाता है। इसलिए इन दिनों heat stroke के मामले भी बढ़ रहे हैं।
लेकिन ये heat stroke आता कैसे है अमित?
देखो पूजा, जब शरीर का तापमान नॉर्मल से ज्यादा हो जाता है और बॉडी खुद को ठंडा नहीं रख पाती है, यूं कहें कि शरीर का जो थर्मल सिस्टम है वो फेल हो जाता है, तब कमजोरी, थकान, उल्टी, चक्कर आने लगते हैं, जिसे हम heat stroke कहते हैं या फिर कह सकते हैं कि उसके लक्षण हैं।
कई बार आप पास आउट भी हो जाते हैं, आपको पता नहीं चलता, आप बेहोश हो जाते हैं। वैसे ये ज़रूरी नहीं है कि heat stroke सिर्फ उन लोगों को ही आए जो धूप में मेहनत करते हैं। health एक्सपर्ट्स के मुताबिक जो चिलचिलाती धूप में नहीं होते हैं उनको भी heat stroke आ सकता है। पूजा,
और इसकी वजह से ज्योत्सना डिहाइड्रेशन यानी कि शरीर में पानी की कमी हो सकती है, जिसका खतरा बच्चों, बुजुर्गों और शुगर पेशेंट्स को ज्यादा हो सकता है। डायबिटिक्स को तो बार बार यूरिन के चलते डिहाइड्रेशन होने का डर भी सताता है।
बिल्कुल पूजा, और यूरिन प्रॉब्लम का जिक्र जब हुआ है तो मैं आपको बता दूं कि इस मौसम में कम पानी पीने वालों को यूरिन इन्फेक्शन का खतरा भी ज़्यादा होने लगता है। तो पानी कम पीने से बैक्टीरिया बॉडी से बाहर नहीं निकल पाते हैं और इन्फेक्शन की वो वजह बन जाते हैं।
यूटीआई से जो ऑर्गन सबसे ज्यादा खतरे में आता है अमित, वो है किडनी, क्योंकि ये इन्फेक्शन धीरे धीरे किडनी में फैलता है।
और वही पानी की कमी से पथरी का डर भी बना रहता है, क्योंकि डिहाइड्रेशन की वजह से किडनी जहरीले टॉक्सिन्स को फिल्टर नहीं कर पाती, जो धीरे धीरे गुर्दों में जमा होने लगते हैं और किडनी स्टोन की शक्ल ले लेते हैं।
और बॉडी में वाटर लेवल कम होने से किडनी और इसका जो प्रेशर है वो बढ़ जाता है और जो फेलियर तक की नौबत आ जाती है किडनी के ऊपर। देश में पहले ही 40% से ज़्यादा लोगों को किडनी की कोई ना कोई बीमारी होती है, ऐसे में खतरा बहुत ज़्यादा होता है। ज़रूरी है कि शरीर के इस नेचुरल फिल्टर का ख्याल रखा जाए, लेकिन कैसे और कैसे, इसका जवाब है swami ramdev के पास।
जब मैं शीर्षासन में उठे वो तब से उठा लेना, बड़ा फेंक।
स्वामी जी प्रणाम, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
प्रणाम स्वामी जी।
चलो,
प्रणाम स्वामी जी। ये स्विमिंग पूल में भी बड़े लोग नजर आ रहे हैं आज।
बहुत बहुत प्रणाम। हमारे पास में गर्मी नहीं छूती है। हाँ देखो, हमको गर्मी नहीं छूती है, सर्दी नहीं छूती है, हमको आंधी, तूफान, बरसात और तमाम झंझावात, हर कदम पर ज़िंदगी में संकट है, समस्याएं, संघर्ष हैं, चुनौतियां हैं।
और उन सबको सहते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं। इसलिए 1 घंटा सुबह योग कर लो, सर्दी गर्मी आंधी वर्षा, सुख दुख, अनुकूलता प्रतिकूलता, तिरस्कार सत्कार, सब ऊंचा नीचा उथल पुथल चलता रहेगा और उसमें हम विजयी बन करके उभरेंगे। जो कठिन कर सकें तो हमारा बालक देखो इधर आज एडवांस योग कर रहा है। और फिर जिनको गर्मी ज़्यादा लगे तो उनको वाटर योगा करना है। <laughs> जल योग हो रहा है, वाटर योग हो रहा है। हाँ, जल में भी कई तरह का योग हो जाता है। तो आज हमने जल योग करवाया है। और जो बचपन से ही शीर्षासन करते रहेंगे हमारी तरह से, ऐसे ये
स्वामी जी या तो मछली बनकर रहे या तो जल परी या पड़ा बनकर रहे।
शीर्षासन, सर्वांगासन, वृश्चिकासन। <laughs> और देखो जिनसे हो जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हल्का हल्का ही कर लेना। जैसे हमारी ये इकबाल बेगम अनुलोम विलोम ही कर रही है। क्या क्या ठीक कर दिया इकबाल बेगम आपने? माइक देना भाई इनको। हाँ
पूरा क्योर हो गया।
हाँ, क्या क्या ठीक कर लिया? कितनी उम्र हो गई? अपना नाम भी बोलो।
मेरा इकबाल बेगम,
इकबाल बेगम कहाँ से आई हो?
मैं करीमनगर से आई हूँ।
करीमनगर, तेलंगाना।
आपके तेलंगाना, आपके मैं भी आई थी।
मैं आया था तेलंगाना। तो क्या क्या ठीक किया?
थायराइड ठीक की, हार्ट ब्लॉकेज पूरा चले गया।
क्या क्या खाया था?
लौकी है नहीं, ये लौकी का जूस एक साल पी, हार्ट सीधा हुआ।
लौकी। जोरदार ताली बजा दो भाई इकबाल बेगम के लिए।
और थायराइड में 12 साल एलोपैथी की दवाइयाँ खाई, फिर आपका देखी वो
अब कितने साल से दवा नहीं खा रही है?
तो अब 12 साल खाई थी। 12 साल के बाद लोकनाथ शर्मा हैदराबाद के पतंजलि, अब वो क्या करी, अब वो साथ साथ 2 साल 1 साल खाई, दो मिला के साहब बोले एलोपैथी के छोड़ दो, ये शुरू करो।
अब बंद है तो पूरी दवाई
अब उसके बाद आधा आधा, फिर आधा पांचनार गुलगुल 2 बार खाती थी खाना खाना, त्रिकुटा और प्रवाल पेस्ट्री बहड़ा चूर्ण पूरी 12 साल छोड़ दिया, वो छोड़ दिया मैं छोड़ दिया।
लो, अब बंद हो गया सब। अब ये तो पूरी पूरी डॉक्टर हो गई है। 12 साल से छोड़ दिया इकबाल बेगम। हेलो, और उम्र कितनी है?
मेरी 75 एज है।
75 ईयर की इकबाल बेगम है।
हाँ जी जी।
मजहब तो नहीं बदला
मैं मजहब क्यों बदलती, मेरा मजहब मेरे को, आपका मजहब आपको। मैं आप पूजा करते हैं भगवान के लिए, मैं नमाज पढ़ती भगवान के लिए।
खुदा के।
भगवान एक है,
हाँ, ये बात समझदारी की है।
एक बात
तो हरकत करने में और कसरत करने में मजहब बदलता, हाँ, इसलिए हरकत करो, कसरत करो।
करने में बरकत नहीं है।
चलो क्या बात, ये करो मैया।
कसरत कर उतना है। हाँ हाँ
ओ, एक कितनी काम की बात बताई, बड़ी समझदार इकबाल बेगम है मैया।
हाँ जी जी।
चलो खुश रहो। तो देखो, सुन रहे हो अमित भाई, आज हुसैन भाई होते तो और मजा आता।
जी स्वामी जी।
हाँ हाँ
लेकिन स्वामी जी आप हमेशा संदेश तो यही देते हैं कि जो योग है, योग का धर्म से कुछ नाता नहीं है, वो तो सिर्फ इंसान से नाता है, आपके शरीर
जी जी,
जोड़ता है, जोड़ता है योग।
को ठीक रखता है और योग तो जोड़ता है। मुझे लगता है कि इससे अच्छा संदेश जा ही नहीं सकता स्वामी जी आज जो इकबाल बेगम जी ने दिया है।
हाँ, सेहत से नाता है, स्वास्थ्य से, हाँ, योग जोड़ता है।